हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को 34 साइज lehengablouse cutting करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पर देखिए, ये फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड में इस तरीके से डिजाइन किया हुआ है, उसी डिजाइन के हिसाब से हम यहाँ पर इस ब्लाउज़ को काट करूँगी। तो यहाँ पर देखिए, ये बैक साइड है। बैक साइड में भी सेम तरीके से काट करूँगी, लेकिन बैक साइड की तरफ से हमें हुक लगाना है, तो यहाँ से ओपन रखना होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, नेक में जिस तरीके से कटिंग किया हुआ है ठीक उसी तरीके से काट लगाऊंगी। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं, इसको किस तरह से काट करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप सीख लेती है। सबसे पहले देखिए, इस तरीके से मैंने फैब्रिक को टू फुल में यहाँ पर इस तरह से बराबर लेना है। देखिए जहाँ पर देखिए नेक डिजाइन किया हुआ है उसी में से हमें मिडल बराबर लेना है। ये देखिए, ये पहले फ्रंट पार्ट काट करूँगी, तो इसलिए यहाँ पर देखिए बिल्कुल बराबर लेना है। और यहाँ पर देखिए, जिस तरीके से यहाँ पर नेक में डिजाइन किया हुआ है, दोनों डिजाइन को इस तरह से बराबर मिलाना है। तो लहंगा का ब्लाउज में लंबाई में थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, जैसे कि साड़ी का ब्लाउज में हम जब लंबाई रखते हैं उसी से हम एक्स्ट्रा वन इंच ज़्यादा रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए, लंबाई में सिक्सटीन इंच तक लेना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक के साथ यहाँ पर सेवनटीन इंच तक रखूँगी। लंबाई देखिए हमेशा आप अपने हाइट के अनुसार ही लेना है। तो यहाँ से इस तरीके से सीधा मिलाने के बाद यहाँ से देखिए, तो यहाँ से इस तरीके से सिलाई के लिए हाफ इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है यहाँ पर नेक में। जहाँ से डिजाइन किया हुआ है उसी का साइड की तरफ से बराबर काट नहीं करना है। और यहाँ से देखिए शोल्डर लेना है टोटल, यहाँ से शोल्डर मैं रखूँगी 5.5 इंच तक ही रखूँगी। यहाँ से देखिए इस तरीके से। उसके बाद हमें आर्महोल लेना है। आर्महोल देखिए, यहाँ से आर्महोल 5.5 इंच तक ही रखूँगी। इसको देखिए बराबर मिलाने के बाद अभी यहाँ से हम लूँगी चेस्ट। चेस्ट देखिए ये 34 साइज है, तो यहाँ से 34 को 4 से डिवाइड करने से 8.5 इंच। एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको कितने इंच तक रखना है आप अपने हिसाब से ही रखना है। यहाँ पर देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक 2 इंच तक लिया है। तो उसके बाद हम कमर के लिए मेजरमेंट लेना है। पहले यहाँ से ब्लाउज का जो लंबाई लिया है उसी के हिसाब से मैं यहाँ पर निशाना लगा लूँगी। देखिए 17 इंच तक यहाँ से। तो अभी देखिए कमर के लिए मेजरमेंट लेना है, तो कमर के लिए मेजरमेंट हम सही से 1 इंच कम रखूँगी। सिलाई करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक मिलता है हम इसको काट भी कर सकती है, अगर रखना है तो रख भी सकती है। तो ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा टाइप से मिलाना है। तब हम इसको काट लगा लूँगी। देखिए तब हम आर्महोल में इस तरीके से हल्का सा शेप मिला दूंगी। ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए अब हम इसको काट लगा लेती हूँ।
तो अभी देखिए हम नेक काट करने के लिए इसको हम सीधा साइड की तरफ से इस तरह से करना है देखिए, और यहाँ से हम चौक से निशाना लगा लूँगी इस तरीके से हाफ इंच का यहाँ से फैब्रिक रखकर। ये देखिए काट कर लिया है इस तरीके से फ्रंट साइड है ये। तो इसको देखिए मैंने नॉर्मल काट किया है। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट को भी नॉर्मली काट करूँगी। यहाँ से देखिए बैक साइड की तरफ से सिर्फ ओपन होगा यहाँ से हुक रखने के लिए। तो अभी देखिए इसको इस तरीके से फुल करूँगी बिल्कुल बराबर सेंटर मिलाकर। ये देखिए ये नेक में जो डिजाइन किया हुआ है दोनों डिजाइन को इस तरीके से बराबर रखना है। और रखने के बाद देखिए इसको अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद अभी देखिए जो फ्रंट पार्ट काट किया है इसको मैं यहाँ पर इस तरह से पिसाऊंगी। पिसा कर देखिए इसी का हिसाब से मैं यहाँ पर काट लगाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए बैक साइड क्या नेक को काट करने के लिए यहाँ पर इस तरीके से फैब्रिक को सीधा साइड की तरफ से रखूंगी। ये देखिए यहाँ से भी देखिए हमें हाफ इंच का मेजरमेंट लेकर यहाँ से फैब्रिक रखूंगी और इस तरीके से काट लगाना है। तो यहाँ पर देखिए बैक पार्ट को इस तरीके से बराबर मिलाना है। मिलाने के बाद देखिए हम यहाँ से सेंटर काट कर लूँगी।
उसके बाद काट करना है स्लीव। तो यहाँ पर देखिए स्लीव में भी इस तरीके से डिजाइन किया हुआ है, उसी डिजाइन के हिसाब से मैं यहाँ पर सेंटर बराबर फोल्ड करूँगी। ये देखिए बिल्कुल सेंटर बराबर फोल्ड करना है। तो करने के बाद स्लीव का लंबाई आपको जितना तक चाहिए उतना ही से लेना है। यहाँ से मैं स्लीव का लंबाई चाहिए टेन इंच और एक्स्ट्रा फैब्रिक के साथ इलेवन इंच तक रखूँगी। तो यहाँ पर देखिए इलेवन इंच का स्लीव कर दिया है एक्स्ट्रा फैब्रिक के साथ। और यहाँ से राउंड लूँगी, आपका राउंड जितना तक आता है उसी के हिसाब से लेना है। और एक्स्ट्रा फैब्रिक 1.5 इंच 2 इंच इस तरीके से आप रख सकती है। और यहाँ से 8.5 इंच फिर इसको इस तरह से मिलाना है देखिए। और यहाँ पर देखिए मैंने आमूल के साइड की तरफ से स्लीव को ज़्यादा रखकर काट किया है। फिटिंग्स करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक मिलता है इसको भी हम काट कर लूँगी। चाहे तो आप इसको मेजरमेंट लेकर भी काट कर सकते हैं। बैक पार्ट का आर्म होल का पार्ट में जितना तक आता है उसी से वन इंच एक्स्ट्रा ज़्यादा लेकर काट करना है। तो ये देखिए दूसरा स्लीव को भी यहाँ से सेंटर बराबर फुल करना है और जो काटा हुआ स्लीव को इसका ऊपर रखना है और यहाँ से काट लगा लेना है। यहाँ पर मैंने स्लीव को अलग अलग से काट किया है क्योंकि स्लीव में डिजाइन किया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ पर अलग अलग काट किया है। दोनों स्लीव को अलग अलग काट करने से ये सही काट आएगा, तो इसलिए मैं यहाँ पर अलग अलग काट किया है। चाहे तो आप इसको एक ही साथ में भी काट कर सकती है, अगर नॉर्मल स्लीव होने से एक ही साथ में काट कर लेना था। तो यहाँ पर देखिए कटिंग पूरा कंप्लीट है। इसका स्टिचिंग मैं अगला वीडियो में करके दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आने से वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचने के लिए।